हेलो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का स्वागत है फिर से एक बार मेरे channel life of Shivani Mitra के और एक नए व्लॉग में। तो फ्रेंड्स, मैंने कल व्लॉग इसलिए नहीं दिया था क्योंकि मेरी थोड़ी सी तबीयत ख़राब थी और पता नहीं मेरे फ़ोन में भी पता नहीं कुछ हुआ था, जो फ़ोन भी बंद हो गया था, इस वजह से मैं कल ब्लॉग नहीं डाल पाई हूँ। और आज मैं ब्लॉग डाल रही हूँ। अभी सुबह का टाइम है और मैं नहा धो के तैयार भी हो गई हूँ, पूजा पाठ भी हो गया है। तो पूजा पाठ आप लोगों को मैंने इसलिए नहीं दिखाया क्योंकि रोज़ ही दिखाती हूँ इस वजह से। और अभी जाऊँगी मैं किचन में, देखूँगी मम्मी ने क्या खाना बनाया है सुबह। और दिशानी अभी मेरी बहन के पास है क्योंकि उसको मैंने सुबह दूध पिलाने के बाद मेरी बहन के पास दे दिया था उसको थोड़ा सा घुमाने के लिए। और फ्रेंड्स, आप सब लोग कैसे हो? मैं अच्छी हूँ, मतलब थोड़ी सी तबीयत ख़राब थी। मैं उम्मीद करूँगी आप सब लोग भी अच्छे होंगे। तो चलिए अभी किचन में जाके देखती हूँ क्या बनाया है। तो अभी खाना तो नहीं बना है दोपहर का, अभी सुबह नाश्ता ही बना है। तो मैं दिखाती हूँ आप लोगों को। देखिए यहाँ पर मटर पुलाव बना है और पापा ड्यूटी में गए हैं तो पापा के लिए अलग से पराठे, सब्जी ये सब भी बना है। तो मुझे तो ये मटर पुलाव बहुत पसंद है तो मैं यही खाऊंगी। यहाँ पर मैंने मटर पुलाव ले लिया है और अभी मैं जाऊंगी धूप में बैठ के खाऊंगी। मम्मी भी वहाँ पे धूप में बैठी हुई है। मम्मी खा रही है बैंगन मसाला, गुड़ और पराठे। देखिए दिशानी भी घूमते घूमते आ गई है। मेरी ताई जी की गोदी में है दिशानी।
और अब मैं खा रही हूँ मटर पुलाव। इसमें और ज़्यादा मटर जाना था पर थोड़ा सा ही मटर था घर पे, इसीलिए मम्मी ने थोड़ा सा ही डाल के बनाया था, फिर बाद में बनाएगी ज़्यादा डालकर।
तो अभी मेरा नाश्ता हो गया है और अभी जाके मैं दिशानी के लिए दूध बनाऊंगी, उसको भूख लगी है, वो भी आ गई थी खाना खाते खाते, आप लोगों ने तो देखा ही है। तो उसको दूध पिला लेती हूँ, फिर मैं आप लोगों के साथ मिलती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, इसको तैयार मैंने कर दिया है और एक घंटे से मैं इसके पीछे ही लगी हूँ। इसके मतलब गले में थोड़ा सा मैंने आप लोगों को दिखाया था ना उस दिन कि इसके गले में कुछ हुआ है ऐसे रैशेस जैसा, तो वही सब कुछ उसमें पाउडर वगैरह सब कुछ लगा रही थी। और देखिए ये उसके बाद जाके इसने पोटी किया, फिर इसको साफ़ किया, फिर जाके मैंने इसको दूध पिलाया। दूध पिलाने के बाद अब देखो इसको मैं दूंगी उसके मामा जी के पास। और फिर अभी देखिए पूरे रूम में फैलावड़ी हो रहा है, तो इसको पूरा समटाऊंगी मैं। हम्म मम्मा ना हल्का हल्का सा जुकाम जुकाम सा लग रहा है, मुझे भी ऐसा लग रहा है कि इसको जुकाम है। तो मैं क्या करूँ, ये पूरा रात भर ऐसे ही खुला सोएगी, कुछ भी नहीं ओढ़ के सोएगी, एकदम मैं ओढ़ के दूँ फिर भी ये अपने आप ही निकल जाती है उसमें से। अभी थोड़ा बहुत ये निकलने लगी है तो निकल जाती है। और इसको बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है, मेरे को समझ में ही नहीं आता कि इसको मैं स्वेटर पहनाऊँ कि बिना पहना के रखूँ। इसी चीज़ में मैं कंफ्यूज हूँ कि मैं सोचती हूँ स्वेटर पहनाने के बाद गर्मी लगती है, फिर पसीना हो जाती है, इस वजह से भी ठंड लग सकती है। और फिर अगर स्वेटर ना पहनाऊँ तो अभी मौसम भी ऐसा है कि कभी ठंड और थोड़ा सा गर्म ऐसा ही चल रहा है, ठंडा गर्म मिक्स। तो देखिए इसी वजह से इसको जुकाम ही लग गया है।
तो अभी मैंने दिशानी को नीचे सुला दिया है और फिर जाके मैं बेड को पूरा साफ़ कर रही हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा फैलावड़ी हो रहा था, आप लोगों ने तो देखा ही है। लेकिन उसको मैं बार बार ढक रही हूँ और वो बार बार पैरों से पूरे रात यही करती है। बड़ा सा दे के रखूँ ना तो ये रोती भी है, तो इस वजह से पतला सा दे के रखती हूँ क्योंकि अभी गर, गर्मी भी लगती है, मोटा सा दे के रखूँ तो इस वजह से पतला सा देती हूँ। पर वो हाथ पैर इतना ज़्यादा चलाती है, पूछो ही मत कि हाथ पैर चला चला के पूरा तीन चार बार तो अभी आप लोगों ने देख लिया, वो ऐसे ही करती है पूरा दिन पूरी रात ऐसे ही करती है। फिर मैं उसके सारे बेड को मैंने समटा दिया है और अभी जा रही हूँ मैं उसके।
ये मैं इसके डायपर यहाँ पे फेंकती हूँ, ये पीछे फेंकती हूँ हमारे घर के पीछे। ये पीछे दिशानी के डायपर ही डायपर है पूरा। ऐसा मेरा भाई एक दिन बोल रहा है कि पीछे ऐसा लगता है कि हॉस्पिटल जैसा है। और ये सारे कपड़े अभी सूख गए होंगे, मम्मी की साड़ी भी गिर गई है। तो पूरा देखो, सुबह मम्मी ने कपड़े धो के सुखाए थे, अभी भी धुल रहे हैं वॉशिंग मशीन में, और भी कपड़े धुल रहे हैं। और यहाँ पे सूख रहे हैं सिर्फ मेरे कपड़े। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने कपड़े सारे उठा लिए हैं और अब मैं अंदर जा रही हूँ कपड़ों को रख के। और दिशानी अंदर है, अभी भी खेल रही है, अकेली अकेली सोई नहीं है। तेरे को किसने कार्टून चला के दिया दिशानी? <laughs> यहाँ पे रख दूंगी मैं अभी, अभी घड़ी नहीं करूँगी, बाद में घड़ी करूँगी यहाँ से। देखो बाहर कितनी धूप है और आज से ऐसा लग रहा है कि आज से ऐसा लग रहा है कि गर्मी का मौसम आ ही गया है और गर्मी भी लग रही है। तो मैं तो मैंने तो आज से स्वेटर पहनना बंद कर दिया है, पर दिशानी को फिर भी मैंने पहनाया है स्वेटर। और अभी ये है ना, पता नहीं क्यों आज रो रही है बहुत ज़्यादा, मतलब दूध पिला दिया, सब कुछ कर दिया, कोई प्रॉब्लम मुझे ऐसा लग नहीं रहा है, पर फिर भी पता नहीं क्यों रो रही है। तो घर में मैं अकेली अकेली क्या करूँ, तो मैं सोच रही हूँ इसको ना मम्मी के पास लेके जाती हूँ क्योंकि इसको कोई बात करने वाला चाहिए जो उसके साथ हमेशा बात करते रहे, बात करते रहे। इसको लेके थोड़ी देर बात करती रहेगी और मैं थोड़ा सा घूम लूँगी। मुझे मामा जी ने बुलाया था आज, तो मैं जा रही हूँ और सोच रही हूँ कि इसको वहाँ पे ही रख दूँगी मम्मी के पास। चलते चलते बहुत ज़्यादा थक गई हूँ। भैया को मैंने बोला था कि थोड़ा सा छोड़ के आ मुझे, पर वो ऐसे सोया, लग नहीं रहा है कि शाम तक उठेगा, तो मैं खुद ही पैदल चली आई। और देखिए यहाँ पर एक मंदिर है, चलो मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। ये मंदिर बहुत ही अच्छा है, मैं पहले यहाँ पे बहुत पूजा करने आती थी। ये देखिए भोलेनाथ का मंदिर है और वहाँ पे है माँ दुर्गा। अभी हम लोग फाइनली दुकान पहुँच गए हैं। ये लो दिशानी को, ये बहुत ज़्यादा रो रही थी। देखिए फ्रेंड्स, अभी मैं दुकान में आई हूँ और मैं आप लोगों को कुछ साड़ी दिखा रही हूँ। और देखिए इनमें से एक मैं सोच रही हूँ कि मैं लूँगी, मुझे ये साड़ी बहुत ज़्यादा पसंद है, तो मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। आप लोग भी बताना कि कौन सा ज़्यादा अच्छा लग रहा है और कौन सा मैं लूँ, तो फिर मैं बाद में ले लूँगी उसमें से एक। देखिए ये साड़ी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, बहुत ही अच्छा कलरफुल है। ये देखो ऐसा, ये एक है। इसका प्रिंट देखो कितना अच्छा है, कितना सुंदर प्रिंट है इसका। और एक देखिए ये, इसमें ना और भी अच्छे अच्छे कलर थे पर वो बिक गए हैं, तो यही बचा है। मैं सोच ही रही थी कि लूँगी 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 सोच सोच के फिर जाके लेना ही नहीं हुआ मेरा। और ये वाला देखिए बहुत ही अच्छा है, येलो और रेड, और इसका भी प्रिंट इतना सुंदर है। और ये कॉटन की साड़ी है, सॉफ्ट कॉटन है ये। देखिए इसमें सारे कलर हैं, सुंदर सुंदर कलर है, सब एक से एक कलर है। ये देखो, मुझे रेड कलर पसंद है पर मैं पहनती ही नहीं हूँ इतना रेड कलर। और हमेशा है ना, मैं ज़्यादातर पिंक पिंक हो जाता है मेरे पास। मैं सोचती हूँ अब नहीं खरीदूंगी पिंक, फिर भी जाके दुकान जाके पिंक ही पसंद आ जाता है मुझे। ये देखिए ये कलर भी अच्छा है, पर ये ब्लैक नहीं है, ये कॉफ़ी कलर है और ये है ऑरेंज। मुझे ना ये रेड कलर बहुत अच्छा लग रहा है, मैं सोच रही हूँ ये वाला लूँ या फिर मैं सोच रही हूँ ये वाला ले लेती हूँ। इन दोनों में से एक सोच रही हूँ मैं। ये पिंक भी अच्छा है पर मैं अब पिंक लूँगी नहीं, मेरे पास बहुत सारा पिंक पिंक हो गया है।
आप लोग बताना मैं कौन सा लूँ, तो मैं ना फिर वही वाला ले लूँगी, मैं वही वाला ले लूँगी। आप लोग बताना कौन सा अच्छा है।
और पापा आज जल्दी ही आए थे ड्यूटी से, तो यहाँ पर पापा और मम्मी दोनों दिशानी के साथ खेल रहे हैं।
अभी मैं जा रही हूँ थोड़ा दिशानी को मम्मी के पास रख के मैं जा रही हूँ मामा जी के घर, पीछे ही है। तो देखती हूँ बच्चे लोग क्या कर रहे हैं। मुझे रोने का आवाज़ तो आ ही रहा है अभी भी, क्या पता मेरे मामा जी की लड़की है छोटी वाली, वो शायद रो रही है अभी तक, यहाँ तक रास्ते तक आवाज़ आ रही है।
ये मेरी मामा जी की लड़की है, ये ही चिल्ला के रो रही थी अब तक। और फिर हम लोग सब बातें बातें किए बहुत देर तक, फिर जाकर
मैं बहुत देर मामा जी के घर पे बैठी थी और हम लोग बातें बातें कर रहे थे। अब मैं, मम्मी मुझे बुला रही है कि लड़की को रख के क्या तू भूल ही गई है क्या, जल्दी आ। तो अभी मैं जा रही हूँ दिशानी के पास, वो मम्मी के पास थी, मैं उसके दूध वगैरह सब लेके आई थी साथ में, मम्मी ने शायद उसको दूध वूध भी पिला दिया होगा। तो अभी मैं जाके देखती हूँ। आज थोड़ा सा मुझे टाइम मिला, उसको रख के बहुत देर तक मैं अकेली घूमी। तो मैं अभी जाती हूँ, फिर आप लोगों से मिलती हूँ।
मैंने सोचा था कि दिशानी सो गई है, पर ये सोई नहीं है। और थोड़ी देर बाद मामा जी और उनकी लड़की भी आ गई थी। तो दिशानी है ना किसी की गोदी में जाके चुप नहीं कर रही थी, अभी फिर से रो रही थी। तो मामा जी की गोदी में गई और मैं तो ताज्जुब हो गई, जाते से ही एकदम चुप और बातें कर रही थी।
तो देखिए फ्रेंड्स, अभी शाम हो गई है और मैं, दिशानी और मम्मी हम लोग घर पे आ गए हैं। वो देखिए मम्मी जा रही है और मैं पीछे पीछे थैला वगैरह सब कुछ लेके जा रही हूँ, मम्मी का सामान, दिशानी का, सबका। और आज ना पता नहीं क्यों हल्का हल्का सा सिर में दर्द हो रहा है, मौसम की वजह से। मुझे दो तीन दिन से फीवर तो था ही हल्का हल्का, और अब जाके सिर में भी <laughs> दर्द हो रही है। अभी घर पे जाके चाय पीऊँगी, चाय पीने के बाद फिर खाना बनाऊँगी। देखती हूँ, तो आप लोग ब्लॉग में बने रहिए, पूरा देखिए।
और मैं यहाँ पर चाय पी रही हूँ और साथ में नमकीन और बिस्किट खा रही हूँ। चाय के साथ कौन-कौन नमकीन खाते हैं मुझे ज़रूर बताना, क्योंकि मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद है चाय के साथ नमकीन। और हमारे घर पे मेरे भाई बहन सब लोग खाते हैं, पर बहुत लोग ऐसे भी बोलते हैं कि चाय के साथ कौन खाता है नमकीन, तो कौन-कौन खाते हैं ज़रूर मुझे कमेंट करके बताना चाय के साथ नमकीन। और फिर चाय पीने के बाद दिशानी का तो सोने का नाम नहीं, तो थोड़ी देर मैं उसके साथ मस्ती कर रही थी।
उधर फोन है, मतलब फोन जिधर नजर उधर। हाँ? दिशु, ओ मम्मा, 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 तो देखिए फ्रेंड्स, अभी मैं आ गई हूँ किचन में और आज शाम को खाना मैं बना रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए कढ़ाई मैंने चढ़ा दी है गैस पे और तेल भी गरम कर लिया है। और <laughs> दिशानी के साथ थी ना तो मेरे बाल भी ऐसे ख़राब हो रहे हैं। तो अभी मैं बना रही हूँ और आज मैं बना रही हूँ Fish और <laughs> Fish बना रही हूँ। तो जो लोग नहीं खाते उन लोगों का तो कोई काम का है नहीं, पर हम जितने लोग बंगाली हैं वो लोग अगर मैं इतनी अच्छी कुक तो नहीं हूँ पर बना लेती हूँ, तो आप लोगों को अगर पसंद आए तो आप लोग ट्राई कर सकते हो। तो यहाँ पर देखिए Fish, तो इस Fish का नाम है कातला और है ना बंगाली लोग जानते हैं। तो इसको मैंने हल्दी, इसमें मैंने हल्दी और नमक मिला लिया है और अब मैं Fish को फ्राई करूँगी और फ्राई करने के बाद फिर जाके बनाऊँगी।
तो यहाँ पर तेल गरम हो गया है और मैं एक एक करके सारे Fish को, मतलब Fish के पीसेस को तेल में डाल दूँगी और उसको अच्छे से दोनों साइड से फ्राई करूँगी। तो देखिए यहाँ पर मैंने सारे Fish डाल दिए हैं और साइड में यहाँ पे चावल भी बन रहा है और मैं Fish को अच्छे से दोनों साइड से फ्राई करूँगी। तो वही मैं कर रही हूँ और पास में मम्मी भी है, बात बातें कर रही है मम्मी भी। और देखिए यहाँ पर Fish अच्छे से फ्राई हो गया है। अब मैं इन Fish को निकाल के दूसरी बार Fish चढ़ा दूँगी कढ़ाई पर और फिर जाके उनको भी मैं सारे फ़िशों को ऐसे ही फ्राई कर लूँगी। तो सेम प्रोसेस है Fish फ्राई करने का। इसके अंदर मैंने बस हल्दी और नमक ही डाला है, इससे ज़्यादा मैंने कुछ डाला नहीं है। हल्दी नमक से मिलाकर मैं Fish को फ्राई कर रही हूँ। ज़्यादातर बंगाली लोग यही करते हैं। और फिर जाके एक नई रेसिपी बनाऊंगी, उसके लिए मैंने यहाँ पर सरसों, कुछ काली मिर्च के दाने और जीरा और दो दो हरी मिर्ची डाले थे। और हरी मिर्ची डालने के बाद उसको मैंने मिक्सी के अच्छे से पीस लिया था।
अच्छा।
फिर जाकर मैंने यहाँ पर आधा नींबू का रस Fish में मिला दिया है। इससे क्या होगा कि Fish में से कोई कच्चा स्मेल नहीं आएगा। और फिर जाके मैंने अच्छे से Fish को उसके अंदर मिला दिया है और दो चार मिनट के लिए मैंने छोड़ दिया था। फिर इसमें हल्दी और नमक मिला रही हूँ, थोड़ा सा पहले से मिल रहा था पर इसमें थोड़ा इस रेसिपी के लिए थोड़ा ज़्यादा चाहिए। और फिर जाकर जो हमने मसाला बनाया था उसको मैं इसके अंदर डाल के अच्छे से मिला लूँगी। और एक टिफ़िन का ऐसा ही कटोरी चाहिए इसको बनाने के लिए। फिर अच्छे से मिलाने के बाद इसके ऊपर से मैं कच्चा तेल डाल दूँगी। तेल थोड़ा ज़्यादा डालूँगी तो अच्छा ही लगेगा। और फिर जाकर मैं इसके अंदर तीन चार हरी मिर्ची बीच में से काट कर ऐसे डाल दूँगी। और फिर इसके अंदर मैं डालूँगी थोड़ा सा धनिया पाउडर और फिर जाकर इसको बंद कर दूँगी। और उधर मैंने Fish भी फ्राई कर लिया था, तो इसको मैं बनाने के लिए मैं ले रही हूँ इडली कुकर और उसके अंदर थोड़ा सा पानी डालकर मैं उसको रख दूँगी टिफ़िन को। और फिर मैं इसको गैस पे चढ़ा दूँगी और इसको दस पन, दस मिनट तक होने दूँगी अच्छे से। और और आप लोगों के पास अगर ये इडली कुकर नहीं हो तो आप लोग चावल के जिसमें चावल बनाते हो उसके अंदर भी टिफ़िन को रख के चावल के साथ साथ भी बना सकते हो। बहुत से लोग ऐसे भी बनाते हैं। तो यहाँ पर मैं और एक सब्ज़ी बना रही हूँ कच्चे केले का। तो ये सब्ज़ी भी मैं सिंपल बनाऊँगी और इसमें ज़्यादा कोई मसाला नहीं डालूँगी। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर कच्चे केले को और आलू को लंबे साइज़ में मैंने यहाँ पर काट लिया है और तेल में मैंने दो सूखी लाल मिर्च, जीरा और काला जीरा, ये तेल गर्म होने के बाद मैंने तेल में डाल दिया था और फिर जाके केले और आलू को मैंने उसके ऊपर डाल दिया था तेल में और फिर उसको मैंने अच्छे से फ्राई कर लिया। फ्राई करने के बाद उसके अंदर मैंने पानी डाल दिया था और फिर हल्की सी उबाल आने के बाद मैंने उसके अंदर Fish डाल दिया था। Fish डालने के बाद मैंने हरी मिर्ची डाल दिया था ऊपर से। इसके अंदर मैंने कोई लाल मिर्ची पाउडर वगैरह इस्तेमाल नहीं किया था, बस हरी मिर्ची से बनाऊँगी, इसीलिए इसका कलर ऐसा है। तो उसको मैंने सब्ज़ी को ढक दिया है ताकि अंदर से अच्छे से पक जाए। तो देखिए एक बार मैं खोल के देखूँगी कि अच्छे से पका है कि नहीं। तो हाँ, ये सब्ज़ी पक गया है। अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ ऊपर से जीरा पाउडर। जीरा पाउडर डालने के बाद ये सब्ज़ी बन गई है। तो मैं इसको दूसरे बर्तन में निकाल लूँगी और उधर मेरा Fish का दूसरा रेसिपी जो है वो भी बन गया है। तो देखिए इसका कलर बहुत ही अच्छा आया है बनने के बाद और Fish भी अच्छे से पक भी गया है। तो यहाँ पर देखिए ये खाने में बहुत ही टेस्टी है और मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है।
तो फ्रेंड्स मेरा पूरा खाना बन गया है और दिशानी अभी सो रही है। तो हम लोग अभी मतलब मम्मी मैं हम सब लोग अभी जल्दी जल्दी खाना खा लेंगे। तो अभी मैं खाना खाती हूँ और खाना खाने के बाद आप लोगों के साथ मिलती हूँ।
तो देखिए यहाँ पर मम्मी ने मुझे खाना दे दिया है और ये जो Fish की रेसिपी है ना, इसके तेल से ही चावल को मिला के खा सकते हो और ये बहुत ही टेस्टी होता है, हमारे घर पे सबको पसंद है। तो यहाँ पर मैं खाना खा रही हूँ, तो मेरा खाना खाना हो गया है।
तो फ्रेंड्स मैंने खाना खा लिया है और खाना खाने के बाद दिशानी उस कमरे में सो रही है और मैं उस कमरे में इसलिए नई वीडियो शूट कर रही हूँ क्योंकि वो जग जाएगी आवाज़ से। तो मैं यहाँ पे भैया के रूम में आके वीडियो शूट कर रही हूँ और आज खाना जो बना था वो बहुत ही अच्छा बना था। सब लोगों ने बहुत ज़्यादा तारीफ़ किया कि बहुत ही अच्छा लगा। तो अभी खाना वाना तो खाना कंप्लीट हो गया है। तो फ्रेंड्स आज का ये ब्लॉग मैं यहीं पे ख़त्म करूँगी। आप लोगों को अगर मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। फिर मिलूँगी एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।